सुशान सिंग राजपूत की डेद के बाद सल्मान खान लोगों के निशाने पर आ गए हैं लोगों ने सल्मान पर यारोप लगाए हैं कि सुशान की डेप्रेशन की वज़ा कही ना कही सल्मान खान भी है इसलिए लोग उन्हें पिछले कई दिनों से खुब ट्रोल कर रही है हालाकि इस पीट सल्मान के फैंस उनके बच्चाव में भी उतर आए हैं और फैंस के साथ साथ कुछ सेलिब्रिटीज भी सल्मान का साथ दे रहे हैं जिसमें से एक हैं कमीडियन सुनील ग्रोवर भी आपको बता दें कि सल्मान को नेकर सुनील ग्रोवर ने ट्वीट किया जिसके बाद उन्हें भी अब जम कर ट्रोल किया जा रहा है सुनील ने अपने ट्विटर अकाउंट से सल्मान को सपोर्ट करते हुए लेखा अब हुआ ये कि सुनील की ये बात यूजर्स को कुछ अच्छी नहीं लगी और लोगों ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया देखे लोगों की ट्विट्स ये जो तुम करने की कोशिश कर रहे हो ये रिस्पेक नहीं चाप लूसी है थोड़ा भी शर्म होता तो सत्य का साथ देता अब तेरा भी बहिशकार होगा सुनील ग्रोवर क्यों खुद की रिस्पेक कम करा रहे हैं आज से लगता है तेरा भी पत्ता कट करना पड़ेगा क्योंकि कपिल शर्मा शो का प्रोडूसर सलमान खान है आपको निकाल सकता है और भारे चुख फिल्म में आपको विलाईती का रोल नहीं देगा बिग बॉस में बुला कर दो-दो मिनट के लिए गुद्थी बनवा देता है वो बस इतने में ही कुछ हो जाते हो आप भाई उठो जागो देखो आसपास क्या हो रहा है आइ रिस्पेक्ट यू पर ये गलट टाइम पर बोला आपने उस बंदे ने भरे अवार्ट शो में अरिजीत सिंग को इंसल्ट फिल करवाया जरूरी ए भाई आखिर कब तक गुलाटियां खाएगा वो कहावत है ना कि पानी में रहकर मगरमट से बैर नहीं करना चाहिए जाहिर है कि लोगों को सुनील की ये बात नागवार गुजरी लेकिन आपको बता दे कि इन सभी ट्रोलर्स को सुनील ने फिर से मूँ तोट जवाद दिया सुनील ने हाली में ट्वीट करते हुए लेखा कहीं अब मुझे पेड ट्रोलर्स को काम पे लगाने में मज़ा ना ने लग जाए अब सुनील का ये शारा किस की तरफ था भाई ये तो सुनील की जाने लेकिन इतना तो होते हैं कि सल्मान खान को लेकर अब लोगों में बहुत गुस्सा देखने को मिल रहा है लिहासा यही वज़ा रही कि जब सुनील ने उन्हें सपोर्ट किया तो वो भी लपेटे में आ गए अब आपको बता दे कि सुनील क्रोवर सल्मान के अब काफी क्लोज आ गए हैं उन्होंने साल 2019 में फिल्म भारत में सल्मान के साथ काम किया था इसमें उनका रोल काफी बड़ा था और भारत में उन्होंने सल्मान के दोस्ट विलाईती खान का रोले भाय था और चर्चा है कि अब सुनील सल्मान के प्रोडक्शन हाउस के तले बन रही एक और फिल्म में काम करने वाले हैं